हेलो Class 8, मैं आपको Chapter 10 bijali aur urjaa ki bachat पढ़ाने जा रही हूँ। प्रस्तुत अध्याय में बिजली और ऊर्जा की किस तरह बचत की जाए इसका वर्णन किया गया है। दिन ब दिन बिजली और ऊर्जा कम होती जा रही है। जरूरी है कि इन दोनों की बचत का पूरा पूरा ध्यान रखा जाए। आइए हम विस्तार से जानें कि बिजली और ऊर्जा की बचत कैसे की जाती है। यानी इस पाठ में बिजली और ऊर्जा की बचत की बात कही गई है। आपने देखा है दिन ब दिन बिजली और ऊर्जा दोनों ही कम होती जा रही हैं और ज़रूरी भी है कि हम इनकी बचत करें और इसका पूरा पूरा ध्यान रखें। तो आइए इस कहानी के माध्यम से हम जानते हैं कि बिजली और ऊर्जा की बचत हम कैसे कर सकते हैं। बच्चों, आप अक्सर पढ़ने या कुछ काम करने के बाद कमरे से निकलते समय बिजली बंद नहीं करते। मम्मी या पापा के कहने पर आपको लगता है कि क्या गया अगर कोई थोड़ी देर बिजली फालतू जलती रह गई। लेकिन क्या आपको मालूम है कि हमारे देश में बहुत से शहर व गांव ऐसे हैं जहां केवल कुछ घंटे के लिए बिजली आती है। अगर हम सब थोड़ा सा ध्यान देकर बिजली की बचत करें तो वे बच्चे भी मोमबत्ती में पढ़ते हैं, वे भी आपकी तरह बिजली की लाइट में पढ़ सक, सकेंगे। यदि घर में ही घर में सी एफ एल बल्बों का प्रयोग किया जाए तो बिजली की काफ़ी बचत हो सकती है। यानी आपने देखा है कि हम अक्सर घर में पंखे हैं, बिजली है, जलता हुआ छोड़ के निकल जाते हैं। मम्मी पापा के कहने पर भी अरे चलो थोड़ी देर जलता भी तो आ जाएंगे, बंद करके जा रहे हैं, फिर अभी आना ही तो है। लेकिन हम ये नहीं सोचते हैं कि कुछ शहर और गांव ऐसे हैं जहाँ पर बिजली कुछ ही घंटे के लिए आती है, वहाँ के बच्चे मोमबत्ती से पढ़ाई करते हैं। तो हम ऐसा करके बिजली की बचत करके सी एफ एल बल्बों का प्रयोग करके बिजली बिजली को बचा सकते हैं और उन बच्चों तक भी यह लाइट पहुंच सकती है या बिजली पहुंच सकती है। इसी तरह आपको कंप्यूटर गेम खेलने या टीवी देखने के बाद उसे बंद करना भी नहीं भूलना चाहिए। साथ ही यदि आपके छोटे भाई बहन फ्रिज से पानी लेते समय उसे बहुत देर तक खुला रखते हैं तो उन्हें बताएं कि इससे फ्रिज गर्म हो जाता है और बिजली भी अधिक खर्च होती है। आपने देखा है कि आप जैसे कि इसी तरह आप कंप्यूटर गेम खेलने या टीवी देखने के बाद उसे बंद करना भी नहीं भूलना चाहिए। यानी आप कंप्यूटर गेम खेल रहे हैं या टीवी देख रहे हैं, जब वहां से हटिए तो उसे बंद कर दीजिए, शट डाउन कर दीजिए। साथ ही यदि आपके छोटे भाई बहन जो फ्रिज से पानी लेते समय उसे बहुत देर तक खुला नहीं छोड़ देते, आपने अक्सर देखा है फ्रिज का डोर कुछ देर तक खुला ही रह जाता है, तो उनको बताइए कि इससे जो फ्रिज है वो गर्म हो जाती है और बिजली की अधिक खपत होती है, तो तुरंत लीजिए और उसे तुरंत बंद करिए। आज हमारा देश बहुत विकास कर रहा है, इस विकास में हमारे बच्चों का योगदान भी शामिल है। आपको मालूम ही होगा कि दिन ब दिन पेट्रोल की कीमतें बढ़ रही हैं और पेट्रोल कम होता जा रहा है। किंतु सॉरी परंतु बच्चों, आप यही चाहते हैं कि आपके पापा या मम्मी कार या मोटरसाइकिल पर ही आपको स्कूल छोड़ने जाएं। दोस्तों, अगर आपका स्कूल ज़्यादा दूर ना हो तो आप पैदल भी स्कूल जा सकते हैं, क्योंकि सुबह सैर करना स्वास्थ्य के लिए वैसे ही अच्छा होता है।
सैर की सैर हो जाएगी और आप स्कूल भी पहुँच जाएँगे। स्कूल दूर हो और कार में जाना ज़रूरी हो तो आप पुल सिस्टम से भी स्कूल जा सकते हैं। एक दिन आपके दोस्त आपके साथ, यानी आज हमारा देश बहुत विकास कर रहा है। इस विकास में जो हमारे बच सॉरी हमारे बच्चों का भी योगदान है। आपको मालूम ही होगा कि दिन ब दिन पेट्रोल की कीमतें बढ़ रही हैं। यदि आप चाहें तो जो आपके पापा या मम्मी कार या मोटरसाइकिल से आपको स्कूल छोड़ने जाते हैं तो अगर आपका स्कूल थोड़ा पास है तो आप पैदल ही जाइए। पैदल जाने से हमारा स्वास्थ्य भी अच्छा रहता है और सैर भी हो जाती है सुबह सुबह की अच्छी खासी। स्कूल दूर हो और कार में जाना ज़रूरी हो तो आप पुल सिस्टम में भी स्कूल जा सकते हैं। एक दिन आपके दोस्त आपके साथ जाएँ और अगले दिन आप उनकी कार में जाएँ, यानी एक दिन आप आप, आप अपने दोस्त के साथ जाएँ, एक दिन आपका दोस्त आपके साथ चला जाए। इस तरह से आप लोग जा सकते हैं। इससे पेट्रोल व पैसे दोनों की बचत होगी। साथ ही कार में जितना सामान रखना ज़रूरी हो उतना ही रखना चाहिए, क्योंकि ज़्यादा भार होने पर भी पेट्रोल अधिक खर्च होता है। सरकार ने भी पेट्रोल की बचत को ध्यान में रखकर वह ट्रैफिक जाम को कम करने के लिए फ्लाईओवर बनाए हैं। कार में यदि सीएनजी का प्रयोग किया जाए तो खर्च में काफ़ी कमी होगी। दिल्ली जैसे महानगर में आजकल सूर्य की रोशनी का उपयोग करके और सौर ऊर्जा का प्रयोग भी किया जा रहा है। Solar cooler, solar lamp, heater, inverter, solar pump, solar water heater, solar powered washer और ड्रायर, मॉस्किटो मशीन आदि बन गए हैं। इनके प्रयोग से न केवल बिजली, डीजल आदि की ही बचत होती है, बल्कि गैस की भी बचत होती है। हमारे गाँव गाँव में बायोगैस का भी प्रयोग किया जाता है। गाँव में बायोगैस के प्लांट आसानी से लगाए जा सकते हैं। यानी सरकार ने पेट्रोल की बचत को ध्यान में रखकर ट्रैफिक जाम करने के लिए फ्लाईओवर भी बनाए हैं। ट्रैफिक जाम को कम करने के लिए फ्लाईओवर भी बनाए हैं। कार में सीएनजी गैस का प्रयोग कर सकते हैं, जिससे कि थोड़ा सा आपका पेट्रोल की बचत होती है। दिल्ली जैसे महानगर में आजकल सूर्य की रोशनी का प्रयोग करके एक सौर ऊर्जा का भी प्रयोग किया जाने लगा है। और सोलर कूलर हो गया, सोलर लैंप हो गया, हीटर, इन्वर्टर, सोलर पंप जैसे जैसे कि सोलर वाटर हीटर, इन सारी ये सारी चीज़ें मशीनें भी बनाई गई हैं। इसके प्रयोग से न केवल बिजली की बचत होती है बल्कि डीजल की भी बचत हो जाती है। ऊर्जा के विकल्प का पता लगाना और उनका प्रयोग बढ़ाना आवश्यक है, ताकि हम आने वाली पीढ़ी के लिए ऊर्जा व पेट्रोल बचा सकें। यानी ऊर्जा के विकल्प का तो पता लगाया गया है, लेकिन उनका प्रयोग किस तरह करना है वो वो भी बताना बहुत ही आवश्यक है, ताकि हम हमारी जो आने वाली पीढ़ी है उनके लिए ऊर्जा व पेट्रोल सॉरी जो हमारी आने वाली पीढ़ी है, उनके लिए हम ऊर्जा व पेट्रोल बचा सकें। कहीं ऐसा ना हो कि सऊदी अरब की यह कहावत सच हो जाए, मेरे पिता ऊँट की सवारी करते थे, मैं कार में सफ़र करता हूँ, मेरा बेटा हवाई जहाज़ में सफ़र करता है, पर उसका बेटा ऊँट की सवारी करेगा। तो ये ये कहावतें हैं।